कि जैसा कि आप जानते हैं कि ग्रूप एक्स और वाई का नोटिफिकेशन एक आ चुका है और एरफोस ने गोशना कर दिये कि अभी वो अप्रिल में एक्जाम कुछ कंड़क्ट कराने वाले हैं ग्रूप एक्स और वाई का तो उत्सुता आप लोगों की उत्सुता जायस सी बात है कि जिसकी हम तैयारी करते हैं और फिर देखते हैं कि यह बिलकुल लक्ष जो हमने चुनाए अपने जीवन में और वो इतना नजदीक आने वाला है और उसकी नजदीक का पता चप चलता है जब की बैटल स्टार्ट होई होती है मैदान में तो आप जानते हैं कि X और Y का जो एक्जाम है उसका बिलकुल विगुल भच्चुका है एरफोस ने तो संखनाद कर दिया है नोटिफिकेशन के मादिम से बात बागी का आप कितना इसका अगाज करते हैं यह आपकी प्रिप्रेशन पर डिपेंड करता है जैसा मैं सुरुआ से आपसे बोलता रहा हू कि एरफोस में ऐसा नहीं कि बहुत ब्रिलीन बच्चे चाहिए बहुत इंटलिजन बच्चे चाहिए एरफोस में आपको सफलता पाने के लिए जरूरी नहीं है कि बहुत ही इंटलिजन किसम के आपका विक्टित तो होना चाहिए एरफोस में सफलता पाने के लिए सबसे ज ग्रुप में adjustment और आर्मी के जो life style है defense के जो तौर तरीके हैं उनमें आप कितना adapt हो पाते हैं या नहीं कितना run पाते हैं या नहीं वो qualities अगर आपके अंदर हैं तो मैं समझूँगा कि Air Force में 100% आपको सफलता में लेगी तो यह जो notification आया है सबसे पहले बच्चों की जो query रहती है वो age से related रहती है और दूसरी query रहती है percentage से related रहती है और तीसरी query जो कुछ बच्चों की रहती है वो qualification से related रहती है तो मैं तीनों संदर्म में तो विचार करूँगा ही आज और इसके अलावा मैं आपको बताऊँगा कि कैसे आप इसमें 100% सफलता सुनस्चित करें आप जानते हैं कि कुछ बच्चे कह रहे हैं कि फेज 1 की प्रफेशन करने है रिटिन की तब आपको क्या 100 परतिशल सफलता मिल सकती है मैं कहूंगा बिलकुल नहीं अगर आपने फेज 1 किलियर कर लिया है तो आप समझे कि आपकी सफलता की प्रफेशन केवल 16 से 17% है इससे अधिक कुछ नहीं अब कुछ कहते है सर फेज 2 में क्या होगा जीडी कैसा होगा टॉपिक कैसा होगा लेकिन इन सब बातों से प्रमुक बात है कि आपका बेहडियर कैसा है डिफेंस की जो अनुसासन वाली लाइफस्टाइल है उसमें आपकी लाइफस्टाइल एडजस्ट हो पाएगी है तो वहाँ रम पाऊगे नहीं या फिर वहाँ एरफस्ट में आप एडजस्ट या एडप्ट हो पाऊगे या नहीं इन क्वालिटीज का होना भी अतियावश्ट है तो सबसे पहले तो मैं बात करता हूँ एज लिमिट की 16 जैन्वरी 2001 2001 से लेके 29 डिसंबर 2004 ये दोनों ही डेट इंक्लूजब है अगर इन डेट्स पर आपका जनम हुआ है तो आप एरफस का कम से कम फॉर्म भरने के लिए इलिजिबल है ये तो थी एस क्राइटेरिया जिसके लिए बहुत सारे बच्चे हो सकता है कि इलिजिबल ना हो तो आगे भी बहुत सारे डेट्स के चांसे से उनके लिए यानि कि उनकी एज हो गई है तो आगे के लिए CDS के लिए अपलाई कर सकते हैं CPF के लिए अपलाई कर सकते हैं FCAT के लिए अपलाई कर सकते हैं और भी बहुत सारी schemes हैं जिनके लिए वो apply करके air force में ये defense forces में अपनी life बना सकते हैं राइट दूसरा तो देखिए इस process में जो trade group X है जिसको हम कहते है technical trade technical trade क्यों कहते है क्यों कहते है क्योंकि यहाँ पर जो भी आपको job मिलेगी वो technical मिलेगी और technical job से मेरा संबंद और कुछ नहीं है technical job से मेरा संबंद जैसे electric fitter आपको मिल गया trade radio fitter मिल गया radar fitter मिल गया यह जितने भी fitters के trade हैं वो सब कहलाते है technical और अगर मैं non-technical की बात करूँ तो हो सकता है आपको store keeper का trade मिल गया हो payment clerk का trade मिल गया हो या और भी बहुत सारे trade आपको मिल सकते हैं जिनको हम non-technical trade बोलते हैं education qualification group y के लिए आप किसी भी stream से आपने 12th किये तो आप group y के लिए eligible हैं वसर्दे आपके 50% marks इंगलिस में होने चाहिए और 50% aggregate होने चाहिए group x के लिए जो eligible है वो group y के लिए तो eligible होंगे ही होंगे क्योंकि group x के लिए आपको physics और math के साथ 12th पास करनी करती है इसके अलावा 50% आपको इंगलिस में maintain करना है और 50% aggregate maintain करना है जिससे कि आपका call up letter वापस आ सके तीसरी चीज जिसकी हम यहाँ पर चर्चा करेंगे education qualification की चर्चा हो गई age की चर्चा हो गई इसके बाद जो आप तैयारी करते है अगर मैं उस तैयारी की थोड़ी सी चर्चा करूँ तो जो बच्चे group x की तैयारी कर रहे है तो मेरा उनसे अनुरोद है कि आप group y की थी तैयारी करें क्योंकि group y का जो slabus है वो इतना simple है इसकी तैयारी करने की जुरूत नहीं है अगर आप group x में apply किये हैं इसमें आपका English तो वही पूछी जाएगी जो की आपको पूछी जाती है English तो common है main है इसमें reasoning percentage, profit and loss, ratio and proportions, simple and componentist, simple geometry यानि ये एक सारी चीजें आपने 7th, 8th level पर पढ़ी होंगी और अगर आप इन दोनों का form भरते हैं तो ऐसा नहीं है कि भाई group अगर आप y में fail होगे तो x में fail माने जाओगे नहीं अगर आप group y में fail होगे x में अच्छा score किया है तो आपको x के लिए consider किया जाएगा और अगर आप group x में fail होगे y में अच्छा किया है तो y के लिए consider किया जाएगा तो मेरी सलाह यह है कि fill up both the forms जिन बच्चों की eligibility है उनको ये दोनों ही form भरने है group x का भी भरना है, group y का भी भरना है तीसरा reasoning और इसमें कुछ gk के questions आते हैं लेकिन gk के बारे में बता दूँ यह सब direct based questions होते हैं कौन कहां का governor है, कौन कहां का मुक्षमंत्री है, तो ये 5 से 6 questions ऐसे होंगे जो आपकी gk, day to day gk पर based होंगे, और आपको लगेगा कि group x में तो चलो मुझे माल लिया physics सही से नहीं आ पाई math सही से नहीं आ पाई, लेकिन group y का मेरा काफी अच्छा गया तो group x में अगर आपकी नईया डूप भी रही होगी ना, तो group y उसको पार लगाने का पाप करे तो those who are planning for only group x मेरा उनसे suggestion है कि y का form बढ़ने में कोई बुराई नहीं है आपका होता है, आप किसमें जाते हैं, ये अलग बिस हैं लेकिन फिलाल अगर eligibility है, तो दोनों का ही form आपको बढ़ देना चाहिए तीसरा इसकी तैयारी, जैसा आप यहाँ पे इसकी तैयारी सब लोग करी रहें और इसकी जितने भी questions आएंगे, जो यहाँ आपको तैयारी कराई जा रही है, उससे बहुत हलके level पर है, बहुत हलके level पर, आप चाहें तो कहीं से भी आजकल हमारे YouTube channel पर भी पड़े हुए previous years के questions देख सकते हैं, एक बानगी मिल जाती है, उनको करने की जुरूत नहीं है, वो repeat नहीं होंगे लेकिन एक बानगी मिल जाती है कि कितना हलका और कितना भारी paper होता है अब कुछ sections होते हैं जैसे कि physics to be very frank, physics में थोड़ा सा unconventional चीज वो पूछते हैं, unconventional का मतलब हो सकता है कि आपको किसी चीज का refractive index पूछ लिया, अब refractive index तो technically question में दिया जाता है लेकिन वहाँ आपसे refractive index पूछ रहे हैं, हो सकता है कि alpha का मान पूछ लिया, कि alpha steel कितना होता है आपने yings modulus का पूछ लिया तो कुछ ऐसी चीज़े होती हैं जैसे कि आप अगर physics का paper अगर आप NDA का दे रहे हैं तो NDA में सारी चीज़ें दी जाती है even IITG का दे रहे हैं तो अपना board का दे रहे हैं तो सारी चीज़ें, neat का दे रहे हैं, सबकी चीज़ें दी जाती है लेकिन यहाँ पर इतने हलके questions उनको direct कोई पूछ सकता है इसमें थोड़ी सी आपको परेशन होती है मेरे कुछ स्टुदेंटें और उनने का कि सर ये तो मैंने कभी नी सोचाता कि इतना simple वो पूछ लेगा और मुझे याद नहीं था तो पहली चीज़ तो उन चीज़ों को नहीं छोड़ना जो छोटी-छोटी है मोटी-मोटी को बली छोड़ने बिकोस मोटी-मोटी दे विल नॉट आस्क हो सकता है किसी चीज़ का refractive index पूछ लिया alpha, beta, gamma linear coefficient का expansion bulk का तो ये alpha linear का आपको पूछ लिया मन लिया, steel के लिए कितना होगा alpha, steel पूछ लिया तो आपको alpha, steel नहीं पता है, ये पूछा जा जोगा है तो इनको आपको cable याद कर लें निका है cable physics में इतना है और इसके लावा कुछ नहीं बात बागी का बहुत simple आएगी और जहां आपको जो पढ़ाया जा रहा है उससे बहुत lower level का test आपको पूछा जाएगा लेकिन इस test को मैंने जैसा आपको बताया है कि आप NDCA learning app जिसकी launching is 25th of January को होगी 2021 NDCA learning app से इन सारे वीडियोज आपको मिल लेंगे physics के especially IIT Delhi से जो लक्षमन गोस्वामी आपको पढ़ाते हैं उनके सारे वीडियोज आपको खटा एक साथ मौश मिल जाएगे ऐसा नहीं है कि लाइब वो क्लास लेंगे यानि जैसा बोर्ड पर पढ़ाता है टीचर उनकी हुबहुँ आपको professional recording और ये वीडियो में ये नहीं कहूँगा कि किवल NDA के लिए sufficient है किसी Air Force के exam के लिए sufficient है जो बच्चे 11 दिया 12 कर रहा है न तो वहाँ भी NCRT के questions का उनने जिक्र किया हुआ है 11 12 के लिए भी उनके physics के जो वीडियोज आपको अगर लगता है कि मैस में कोई कहीं कमी चल रही है तो आप क्या कर सकते हैं आप mathematics के वीडियो वहाँ से देख सकते हैं टिक्नोमेटरी मान लिया कोई चीज नहीं समझ में आई उसकी 14-15 classes यहाँ भी पढ़ी होंगी जिसकी अभी हम launching 25 जन्वरी से करें similarly English की भी सारी की सारी classes पढ़ी होंगी और English के बारे में मैंने आपको यह पूरते बताया है कि हिंदी के इसाफ से English मत सीख तो क्या rules हो सकते हैं क्या जो कुछ भी आपने अब तक पढ़ाया ना यह सारा कुछ आपको app पर मिलागा और इस app के अलावा जो हमारा portal है www.ndca.in पर जाते हैं और जब आप यहाँ पर जाकर register करते हैं और आपको सबको assess मिल गई होगी जो भी बच्चे registered हैं यहाँ पर वहाँ पर सारी की सारी classes पढ़ी हुई है और हम उनको update करेंगे जैसे app के साथ करेंगे तो उनको भी आप देखिए वो सारी की सारी classes पढ़ी हुई है कोई topic नहीं समझ में आए आपने वहाँ से देख लिया questions के लिए मैं हूँ doubts के लिए basic आप चाहें तो वहाँ से और cover कर सकते हैं अगर आपको एक ही topic 15 class में पढ़ना है तो वहाँ से पढ़ सकते हैं लेकिन अगर आपको एक topic एक है दो दिन में पढ़ना है तो यहां पढ़िए पेरी बात आपको समझ में आ रही है में ने आपके questions में ने आपके doubts जितने आप doubts करेंगे जितने आप questions लगाएंगे उतना ही written test में सफलता मिलने की संभाव न रहेगी लेकिन मैं फिर से एक बात कहता हूँ written test alone is not sufficient to crack this test के वल written test के माध्यम से इस test को crack नहीं किया जा सकता न तो NDA को किया जा सकता है और नहीं Air Force के X और Y test को pass किया जा सकता इसके लिए you have to be mentally, mentally में क्यों कह रहा हूँ you have to be mentally strong आपको मानसिक रूप से बहुत ताकत वरोना पड़े फौज में जॉब करना इतना असान नहीं है अगर कोई फौजी हो तो उसकी आत्मकता पूछ ले न वो बता देगा आपको कि कितनी प्रेसर में वो लोग जॉब करते हैं सोना मिले नहीं मिले ड्यूटी सर्वो परी रहती है comfort zone आपको आपका त्याग ना पड़े comfort ना आपकी मा कोई चीज है ही नहीं that's why I say you have to be have to be mentally strong आपस्ट और mentally strong क्यों इसका में एक सिंपल सा statistics आपको पिछले exam की result से दिन पाँ मैंने आपको बताया करीब 17,323 बच्चों ने phase 1 phase 1 कहते है written test को यह written test के लिए रिटेस्ट के लिए और आप सोचिए कि vacancies उनको भरनी है केवल 3,3 से 4 या 5,000 तो simple सा probability का गनत है simple सा probability का नियम है कि लगबग 16 से 18 परसेंट या 17 परसेंट बच्चे ऐसे होंगे जिनका final selection होगा अब वो कहीं physical में निकाले जाएंगे कभी कदमताल में निकाले जाएंगे कहीं adaptability test 1 और 2 में निकाले जाएंगे according to your behavior तो इसलिए मैं पहले से ही कहता हूँ कि आप अपना behavior थोड़ा सा सुरक्षित रखिए सही में तरखिए जैसा अनुसासन में फॉज वाले रहते हैं वैसा अनुसासन में रहने की कोसिस करिए और जितने भी समसामिक topic हैं उन पर English में debate सुनना स्टार्ट करिए क्योंकि Air Force की language जो है वो English है और ध्यान रखना ये adaptability test 1 और 2 जो है न वो purely psychological based test है इसकी test की तैयारी कोई अंग्रे जी का teacher नहीं करा सकता टेक्निकली हम क्या समझ लेते हैं कि इसमें English पूछी जा रही है group discussion होता है आपको पता है अंग्रे जी की जो teacher पढ़ाते हैं अंग्रे जी की कोचिंग चलती है उसमें discussion नहीं चलता उसमें debate चलती है आप arrange marriage के पक्ष में आप lamb marriage के पक्ष में law तो या लड़ना नहीं है या discuss करना तो psychological इसका nature है उसको समझना है group discussion में यहाँ पर आपका behavior चेक होता है यहाँ पर आपको वो बोलने का भाई औरों को अभी तो बोलने का समय दो यहाँ पर आपका coordination, cooperation, leadership की quality यह सब चीज़ें चेक होती है और similarly SRT, situation reaction test में यह एक psychological test है आपकी जो reaction है न वो बहुत कुछ कहती है किसी भी topic पर reaction speaks itself a lot अगर मैं चार options दूँना आप एक option उसमें से chain करते हैं तो यह option आपके बारे में बहुत कुछ बताता है और जैसा मैं कहता रहा था इसकी physical प्रिकरिया में ऐसा कुछ है नहीं खास इसकी physical प्रिकरिया के लिए जादा नहीं जादा नहीं कुछ नहीं तो आप 1600 मीटर बस दौड़ना start कर दीजिए push ups, sit ups, chin ups वो 10 सब लोग लगा लेंगे लेकिन एक process से इतना physically आप strong हो कि उसका physical clear कर लें और जादा physical इसका कुछ भी है नहीं अभी वो कदमताल करा रहे हैं तो कदमताल किसका प्रतीक है कदमताल एक discipline का प्रतीक है परेड चलती है कदमताल चलती है यह आप फोज में देखेंगे वो एक साथ उनका पैड चलता है एक साथ उनका हाँ चलता है तो जो कदमताल है न यह discipline का प्रतीक है यह group behavior का प्रतीक है यह adjustment का प्रतिक है कि आप औरों के साथ adjust हो पाते हैं या नहीं, औरों के साथ आपके कदम बिलकर चल पाते हैं या नहीं औरों के कदमों के साथ आपके कदमों का तारतम में गती दुनी बैठ पाती है इसलिए वो लोग कदम ताल करा रहे हैं because they want to check your group behavior ऐसा तो नहीं है आप बिलकुल अलग चलना चाहते हैं सबसे तो अलग चलना चाहते हैं तो फोज में तो आपके लिए को इस्थान नहीं है अलगर आप चलना चाहते हैं तो कुछ और अपना रस्ता चुनी है क्योंकि फोज में तो आपको सब के साथ ही रहना पड़ेगा आपको पहला कदम है तो आपको अपने साथ ही देखना पड़ेगा इसको कहते हैं परेड कमांडर जो परेड को लीड करता है ना उसका जो पेर है वो सबसे पहला बंदा देखेगा दूसरा उसका देखेगा तीसरा उसका देखागा अगर कोई कॉमन टास्क आपको दे दिया जाता है तो आप उसको बिलकल कर पाते हैं या नहीं कंप्लीट कर पाते हैं या नहीं यह वहाँ पर चीज देखी जाते हैं इसका दूसरा सेशन और होगा दो तीन आपके पास लगवक तीन महीने हैं और इन तीन महीने में आप 100% अपनी सफलता इस परीच्छा में सुनिस्चत कर सकते हैं जैसा कि आप जानते हैं इन परीच्छाओं में स्पीड और एकुरिसी का बहुत बड़ा महत दो रहता है एक कॉस्चन को सॉल्ब करने के लिए आपको 35 से 40 सेकिंड का समय मिलता है मेरे कोर्सिस में मैं आपको बताऊंगा कैसे ट्रिक्स के माध्यम से जल्दी से जल्दी आप कॉस्चन को शॉट आउट कर लें मेरा डाम है मेरे कोर्सिस से जुड़ने के लिए डी गई लिंक पर क्लिक करें हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें बेल आइकन को दबाएं और फ्री डेमो प्राप्त करने के लिए मुझे वाट्सअप करें 8954777199 पर जल्दी करें क्योंकि इन कोर्स के लिए लिम्टेट सीट्स ही बलबलब